साल 2020 की शुरुआत में ही चीन में कोरोना महामारी ने दस्तक दी। देखते ही देखते जंगल की आग की तरह यह बीमारी पूरी दुनिया में फैल गई। लाखों करोड़ों लोग इसका शिकार हो गए। बीमारी की पहली लहर आई, फिर धीमी पड़ी, फिर कई देशों ने कोरोना पर जीत घोषित कर दी, लेकिन इसने दोबारा सर उठाया। तबाही का एक दौर दोबारा शुरू हुआ। भारत समेत दुनिया के तमाम देश तो अब भी कोरोना से जूझ रहे हैं। हालांकि भारत में इसका असर पहले से थोड़ा कम जरूर हुआ है, लेकिन अब भी हम कोरोना पर जीत पाने से बहुत दूर हैं। आखिर कब और कैसे काबू में आएगी ये महामारी? कवर स्टोरी में इसी की पड़ताल। एक साल से भी ज्यादा का वक्त बीत चुका है जब विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO ने कोविड-19 को महामारी घोषित किया था। इस संक्रमण ने दुनिया भर में लोगों की जानें ली। सबकी जुबान पर अब एक ही सवाल है कि कोरोना से छुटकारा कब मिलेगा। शुरुआत से ही वैक्सीन को एक असरदार हथियार माना जा रहा था इसके लिए, जिससे लोगों को गंभीर रूप से बीमार होने से बचाया जा सके। अब दुनिया भर में वैक्सीन से ये उम्मीद लगाई गई थी कि इससे कोरोना संक्रमण को रोकने में मदद मिलेगी। वैक्सीन बनाने की प्रक्रिया लंबी है, जिसमें काफी वक्त लगता है, लेकिन फिर भी कोरोना वैक्सीन को काफी कम समय में बना लिया गया और ये कोरोना वायरस पर असरदार भी साबित होने लगी थी। लेकिन सब कुछ ऐसा नहीं हुआ जैसी उम्मीद लगाई गई थी। अब अपने लोगों को कोविड वैक्सीन लगाने वाले दुनिया के पहले देश इसराइल में कोरोना के मामले फिर बढ़ रहे हैं। इसराइल में 60 साल से ज्यादा उम्र के लोगों को कोविड का तीसरा टीका तक लगाया जा चुका है, लेकिन विशेषज्ञों का मानना है कि जल्द ही वो हालात आ सकते हैं वहां जब लोगों को अस्पतालों में बेड तक नहीं मिलेंगे। देखिए बीबीसी संवाददाता जेनी हिल की ये रिपोर्ट।
आईसीयू का ये कमरा एक कड़वी सच्चाई बयां कर रहा है कि कोरोना वायरस क्या कर सकता है। इनकी क्या उम्र है?
Uh, she's 59. 59.
ये तेल अवीव का इचिलोव अस्पताल है, जहां स्टाफ ने हमें बताया कि वो संक्रमण की चौथी लहर का सामना कर रहे हैं। आईसीयू में बेड बढ़ाने से लेकर वो हर संभव कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अस्पताल में भर्ती होने वालों और गंभीर रूप से बीमार पड़ने वालों की तादाद बढ़ती ही जा रही है। पूरे देश का यही हाल है।
אני לא יודע, אנשים have time. It's an emergency, those COVID patients.
यहां तक कि जब हम ये रिपोर्ट बना रहे हैं तब भी डॉक्टर फोन पर समस्याएं सुन रहे हैं।
Now there is a patient, CHF, kind patient, positive,
यहाँ एक मरीज है जिन्हें तीन टीके लग चुके हैं, लेकिन वो कोविड पॉजिटिव हैं और सांस भी नहीं ले पा रहे हैं।
respiratory failure with COVID.
ये आज अस्पताल आने वाले दूसरे मरीज हैं जिन्हें आईसीयू की जरूरत है, लेकिन सिर्फ एक ही बेड खाली है।
אז אני אלך מקסימום לאנשים. I'm afraid the numbers will go up.
मुझे डर है कि ये तादाद और बढ़ेगी और हमें इस तरह के कड़े फैसले लेने होंगे कि किसे आईसीयू में बेड दें और किसे नहीं।
Whom to get into and whom not. I was afraid of it.
मुझे इसका डर था और संक्रमण की पिछली तीनों लहरों में हमें ऐसे ही फैसले लेने पड़े थे।
तो इसराइल से कहाँ गलती हुई? ये तो दुनिया का पहला देश था जो अपने हर नागरिक को टीका लगा रहा था, पर आज संक्रमण बढ़ रहा है। सरकार पाबंदियां लगा रही है, यहां तक कि लॉकडाउन लगाने पर विचार किया जा रहा है।
One thing that went wrong is just, uh, you know, biology.
दरअसल ये सब डेल्टा वेरिएंट की वजह से हुआ है, लेकिन एक गलती मुझे नजर आती है कि हम सब में एक किस्म का उत्साह आ गया था कि अब कोरोना खत्म हो गया है। ऐसे में हमने उन लोगों को टीका नहीं लगाया जिन्हें एक भी टीका नहीं लगा था।
इसराइल की उम्मीदें अब कोविड के तीसरे टीके से हैं। जल्द टीकाकरण के लिए ऐसे सेंटर खोले जा रहे हैं।
We're not sure how well we're doing.
हमें नहीं पता कि हम कैसा काम कर रहे हैं, क्योंकि तीसरा टीका लगवाने वालों के आंकड़े जानने में हमें हफ्ते दो हफ्ते का वक्त लगेगा। सवाल ये है कि क्या तीसरी डोज लोगों को संक्रमित होने से बचा पाएगी, और अभी तक हमें ये पता नहीं है।
That's the, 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 we're still out on that.
उनकी बातों में गारंटी नहीं है, पर थोड़ी उम्मीद है।
For Israel, this isn't so much about the rising
इसराइल के लिए मसला संक्रमण के मामले बढ़ना नहीं, बल्कि देश भर के अस्पतालों में हालात ऐसे हो जाना है। इसी से तय होगा कि इसराइल आगे क्या कदम उठाएगा।
अब कई देशों में बूस्टर डोज लगाने की तैयारी चल रही है। अमेरिका, ब्रिटेन और उरुग्वे जैसे कुछ और देश भी अपने देश के कमजोर बीमार लोगों को वैक्सीन का तीसरा डोज देने की योजना बना रहे हैं। हालांकि वैक्सीन कोविड के खिलाफ जंग में अहम भूमिका निभा तो रही है, लेकिन ये कैसे और किसे लगाई जा रही है ये भी बेहद अहम है। वैज्ञानिकों का कहना है कि सबका भला इसी में है कि दुनिया के सभी हिस्सों में बराबर वैक्सीन मुहैया कराई जाए, क्योंकि अगर हम दुनिया भर में संक्रमण में कमी लाएंगे तभी इसके नए वेरिएंट पैदा होने से हम बच भी पाएंगे। हम भारत में पाए गए डेल्टा वेरिएंट के मामले में ये देख चुके हैं, अगर ये वायरस हमारे इर्द गिर्द रहेगा तो कल को नया वेरिएंट पैदा हो जाएगा जो हमारी मौजूदा वैक्सीन से ज़्यादा ताकतवर भी हो सकता है। और आज की तारीख में अमीर देशों के पास वैक्सीन की भरमार है, जबकि कम आय वाले देशों के पास या तो वैक्सीन है ही नहीं या वो वैक्सीन साझा करने की स्कीम के भरोसे बैठे हुए हैं। व्यापक टीकाकरण का अभाव, नए वेरिएंट की आमद के बीच हर्ड इम्यूनिटी हासिल होती नजर तो नहीं आ रही है। हर्ड इम्यूनिटी तभी मुमकिन है जब दुनिया की एक बड़ी आबादी को वैक्सीन मुहैया कराई जाएगी। तो मौजूदा हालात में जहां दुनिया भर में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट का खतरा लगातार बना हुआ है, वहीं दुनिया के कुछ हिस्सों में मौजूदा कोरोना वायरस से संक्रमण के मामले बढ़ रहे हैं। ऐसे में ये वैश्विक महामारी खत्म कैसे होगी?
In all likelihood, Pandemic will fizzle out as our bodies get better at fighting the virus.
जैसे जैसे हमारा शरीर वायरस से लड़ने में बेहतर होता रहेगा, इस बात की संभावना बहुत ज़्यादा है कि वायरस बेअसर हो जाएगा।
At the start, hardly anyone had immunity to SARS-CoV-2, and it ripped through populations all around the world very quickly.
शुरुआत में किसी के पास भी वायरस की इम्यूनिटी नहीं थी, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में कई लोगों को जान गंवानी पड़ी।
Now, though, because so many of us have been infected, almost 5 billion doses of vaccine have been administered, our bodies are much better equipped to deal with the infection.
हालांकि अब जब दुनिया में कई लोग इससे संक्रमित हो चुके हैं तो हमारा शरीर वायरस से लड़ने में पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत है।
That means although people may still catch the virus and carry it, far fewer are ending up in hospital or dying.
इसके बावजूद लोग अब भी संक्रमित होकर दूसरे लोगों में संक्रमण फैला सकते हैं, पर बहुत कम ही लोगों को अस्पताल जाना पड़ेगा।
So as levels of severe disease are pushed right down, the virus becomes what's known as endemic.
तो बीमारी से खतरे का स्तर जिस तरह से कम हो रहा है, वायरस Pandemic की जगह अब एंडेमिक हो जाएगा, जिसका मतलब है कि इससे पहले के मुकाबले अब ठीक से समझा और निपटा जा सकेगा।
That's where it's much more manageable, much more predictable. Flare-ups might take on a more seasonal pattern, for example, like many other coronaviruses and seasonal flu.
ये भी दूसरे सीजनल फ्लू की तरह ही बन जाएगा, जो बदलते मौसम के साथ सामने आएगा।
All this won't happen quickly, though, and it won't all happen at the same time in different countries around the world, particularly as vaccines are still not being equally distributed.
हालांकि ऐसा जल्द नहीं होने वाला और दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में ऐसा अलग-अलग समय पर होगा। फिलहाल Pandemic Covid-19 पूरी दुनिया में एक बड़ी मुसीबत बना हुआ है और विश्व स्वास्थ्य संगठन के मुताबिक ये अभी कहीं नहीं जाने वाला।
The pandemic rages on for now, though, and the World Health Organization says it's nowhere near finished.
और भारत में भी बीते 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस संक्रमण के 45,000 से ज्यादा नए मामलों का पता चला है। 24 घंटों में 366 लोगों की मौत संक्रमण से हुई है। संक्रमण के मामले में राज्यों में केरल सबसे आगे है। केरल में एक दिन में 32,000 मामले सामने आए हैं, 188 लोगों की मौत हुई है। और भारत में अब तक 67 करोड़ से कुछ अधिक लोगों को वैक्सीन लग चुकी है। उम्मीद की जा रही है कि आने वाले दिनों में वैक्सीनेशन में और इजाफा होगा।